हेलो एवरीवन, पिछले वीडियो लेक्चर्स में हमने ग्लाइकोलाइसिस, क्रेब्स साइकिल इन सब के बारे में पढ़ा था, लिंक रिएक्शन के बारे में भी हमने देखा और लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने एनर्जेटिक्स के बारे में पढ़ा था कि किस प्रकार से ग्लूकोज मॉलिक्यूल को जब हम ऑक्सीडाइज करते हैं तो उससे कितने अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो रिलीज हो सकती है। ठीक है, आज के वीडियो लेक्चर में हम इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम का एक बेसिक इंट्रोडक्शन देखेंगे। इसको डिटेल में अभी नहीं पढ़ेंगे, बट एक बेसिक इंट्रोडक्शन मैं आपको बता दूं कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन होता क्या है और इसमें कौन से प्रोसेसेस होने वाले हैं। अब आपको इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन याद करना है या अगर पढ़ना है तो एक चीज़ आपको हमेशा याद रखनी है कि आपके पास ग्लाइकोलाइसिस और क्रेब्स साइकिल और लिंक रिएक्शन, इन तीनों रिएक्शन से कुछ रिड्यूस्ड कोएंजाइम प्राप्त हुए थे। ठीक है, आपके पास क्या थे? Some amount of reduced coenzymes. तो जब आपके पास रिड्यूस्ड कोएंजाइम्स हैं, इन रिड्यूस्ड कोएंजाइम्स का क्या करना है? इनके पास है पोटेंशियल। किस चीज़ की पोटेंशियल है? इनके पास पोटेंशियल है एनर्जी जनरेट करने की। आपके पास N A D H plus H plus है, आपके पास F A D H two है। ठीक, तो यहाँ पे ये दोनों चीज, अच्छा N A D H plus H plus बना किससे? ये बना था N A D से, N A D plus से बना था और ये बना था F A D से। ठीक, ये भी आपको याद रखना है। अब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन या इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे एक आ, नाम से तो आपको साफ पता चल रहा होगा कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है। अभी इलेक्ट्रॉन कहाँ से आ रहा है? ये रिएक्शन आप देखो, N A D H plus H plus और F A D H two हो रहा है। अब N A D H plus H plus की अगर हम बात करें, यहाँ पे हम अगर N A D H plus H plus की बात करें, इसको जब हम तोड़ेंगे, इसको जब हम ब्रेक डाउन करेंगे ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, इसको हम ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जब तोड़ेंगे, ब्रेक डाउन करेंगे एरोबिक कंडीशन में, तो हमें क्या क्या मिलेगा? एक हमें मिलेगा N A D plus, उसके साथ साथ इससे हमें क्या मिलेगा? हाइड्रोजन प्राप्त होगा। तो यहाँ पे हमें हाइड्रोजन मिलेगा और क्या मिलेगा हमें यहाँ पे? इलेक्ट्रॉन मिलेगा। ये तीन चीज़ें हमें यहाँ पे मिलेंगी। ठीक है, इस रिएक्शन को ध्यान से देखो, लिख लो क्योंकि ये काम आने वाला है। ठीक, so N A D H plus H plus जो हमारे पास ग्लाइकोलाइसिस से भी हमें मिला, हमें लिंक रिएक्शन से भी मिला और हमें क्रेब्स साइकिल में भी मिला। ठीक है, उसको जब हम ब्रेक डाउन करेंगे तो हमें N A D plus मिलेगा, हाइड्रोजन मिलेगा और इलेक्ट्रॉन मिलेगा। अब आपको ये चीज़ याद रखनी है कि ये जो N A D plus है वो क्या था? वो एक कैरियर की तरह काम कर रहा था, वो एक ट्रांसपोर्ट व्हीकल की तरह काम कर रहा था। जो N A D plus है वो क्या था? ट्रांसपोर्ट व्हीकल की तरह काम कर रहा था। अब याद करो, क्रेब्स साइकिल में क्या था, हम क्या कर रहे थे, जहां भी डीकार्बोक्सिलेशन हो रहा था, कार्बन डाइऑक्साइड निकल रहा था, वहां डिहाइड्रोजनेशन भी हो रहा था, हाइड्रोजन निकल रहा था, उसको कैरी कौन कर रहा था, N A D plus, और कैरी करके क्या बना रहा था, N A D H plus H plus. तो मैंने पहले भी बोला था कि ये जो N A D plus जो है वो एक गाड़ी की तरह, वो एक ट्रक की तरह, जो कि एक बार सामान लोड कर रहा है, कहीं लेके जा रहा है, उस सामान को अनलोड कर दे रहा है और वापस अपनी जगह आ जाता है। मतलब ये N A D plus का काम था हाइड्रोजन को कैरी करना और हाइड्रोजन को कैरी करके यहाँ इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में आके छोड़ देना। अब जैसे इसने यहाँ पे आके हाइड्रोजन रिमूव कर दिया, ये N A D plus बच गया और ये वापस चला जाएगा कहाँ पे, क्रेब्स साइकिल में। ये N A D plus जो है इससे ये free हो गया, इसने अपनी जो सवारी थी, ये जो हाइड्रोजन था उसको उतार दिया और उसके बाद ये वापस free होके चला गया क्रेब्स साइकिल में वापस से हाइड्रोजन को ढोने के लिए। ठीक है, तो इसका काम तो आपको समझ में आ गया। अब आपके पास जो ये दो हाइड्रोजन निकले, इन दो हाइड्रोजन के पास है पोटेंशियल। किस चीज़ की पोटेंशियल? इन दो हाइड्रोजन के पास जो है वो तीन ए टी पी एनर्जी की पोटेंशियल है। ये तीन ए टी पी एनर्जी जो है जनरेट कर सकते हैं। तीन ए टी पी एनर्जी जनरेट ये करेंगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको समझनी है कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में अब होगा यहाँ पे क्या, चार कॉम्प्लेक्सेस मिलके इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन का सिस्टम कंप्लीट करते हैं। तो सबसे पहली ज़रूरी चीज़ याद रखना कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन होता कहाँ है। ये जो होता है वो है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन। जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो दो मेम्ब्रेन से घिरा हुआ रहता है। माइटोकॉन्ड्रिया जो है दो मेम्ब्रेन से घिरा होता है, तो उसका जो इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन है उसमें ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम का जो भी कॉम्प्लेक्सेस है वो वहाँ पे बैठे रहते हैं। ठीक है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के जो कॉम्प्लेक्सेस है वो माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन में बैठे रहते हैं। जैसे कि ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ये हो गया माइटोकॉन्ड्रिया, ये आउटर मेम्ब्रेन है उसकी, और इनर मेम्ब्रेन जो है वो ये है, फोल्डिंग्स पाई जाती है ना, तो इस तरह से फोल्डिंग पाई जाती है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन के। तो इसी इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में जो है, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में आपका इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम या इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन का जो पूरा प्रोसेस है ये कंप्लीट होता है। ठीक है, अब यहाँ पे जो इसका प्रोसीजर है उसको तो हम डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, बट यहाँ पे इसका जो इंट्रोडक्शन है वो मैं आपको बता दूं कि एक्चुअल में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में होता क्या है, क्या क्या पढ़ने को मिलेगा हमें। ये रिएक्शन अच्छे से लिख लेना, नोट डाउन कर लेना, बोल्ड एंड कैपिटल में स्टार मार्क कर लेना क्योंकि ये ज़रूरी है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है वो चार कॉम्प्लेक्सेस में पूरा होता है।
Electron transport system जो है चार कॉम्प्लेक्सेस में पूरा होता है। चार कॉम्प्लेक्स होते हैं जिनसे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम कंप्लीट होता है। चार प्रोटीन कॉम्प्लेक्स होते हैं, सिर्फ ऐसे नहीं, इसको लिख दो आप प्रोटीन कॉम्प्लेक्स, जिनसे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है कंप्लीट होता है। पहला प्रोटीन कॉम्प्लेक्स जो है वो है F M N and iron sulphur. F M N के बाद है यहाँ पे iron sulphur. F M N का full form flavin mononucleotide. F M N is stands for flavin mononucleotide, F E stands for iron, S for sulphur, so flavin mononucleotide and iron sulphur ये मिला के एक कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। ये प्रोटीन कॉम्प्लेक्स ही है, ये जो है कॉम्प्लेक्स फर्स्ट है, कॉम्प्लेक्स वन, ठीक है। अब इसके आगे हम बढ़ेंगे तो यहाँ पे ये आता है क्यू, जिसको आप क्यू भी लिख सकते हो, जिसको आप यू क्यू भी लिख सकते हो, जिसको अपन बोलते हैं यूबीक्विनॉन। यूबीक्विनॉन जो होता है वो एक कोएंजाइम होता है, ठीक है। यूबीक्विनॉन जो होता है वो एक कोएंजाइम होता है। ये क्या है? कोएंजाइम, ठीक। तो यहाँ पे यू क्यू या क्यू आप दोनों लिख सकते हो, यूबीक्विनॉन होता है। उसके साथ साथ यूबीक्विनॉन में होता है, यूबीक्विनॉन जो होता है ना वो कनेक्टिव लिंक होता है कॉम्प्लेक्स वन और कॉम्प्लेक्स टू के बीच में। कॉम्प्लेक्स वन और कॉम्प्लेक्स टू को जोड़ने का काम करता है, कनेक्ट करने का काम करता है ये यूबीक्विनॉन, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स टू जो होगा वो आपका होगा F A D F E S. F A D stands for flavin amino dinucleotide, okay. So F A D and F E S, iron sulphur, ये यूबीक्विनॉन से जुड़ा रहता है। कॉम्प्लेक्स वन भी यूबीक्विनॉन से जुड़ा रहता है। ये जो F A D F E S जो है ये क्या है? कॉम्प्लेक्स सेकेंड है, कॉम्प्लेक्स टू ये है, ठीक है। इसके आगे हम बढ़ते हैं, कॉम्प्लेक्स टू है, अब इसके आगे हम बढ़ते हैं, ठीक। इसके आगे अगर हम बढ़ेंगे तो कॉम्प्लेक्स सी हमारा आएगा। कॉम्प्लेक्स सी में आते हैं प्रोटीन सब्सटेंसेस लाइक साइटोक्रोम्स, ठीक है। Third is cytochrome B, iron sulphur and cytochrome C one. Cytochrome B, iron sulphur and cytochrome C one. Cytochrome B, iron sulphur and cytochrome C one, ये तीन मिलके बनाते हैं कॉम्प्लेक्स थ्री। ये तीन मिलके बनाते हैं आपका complex three. And final complex four की अगर अपन बात करें, उसके बीच में एक मोबाइल फेज आता है। मोबाइल फेज होता है साइटोक्रोम सी। मोबाइल फेज जो होता है वो होता है साइटोक्रोम सी। और उसके बाद फाइनल जो फोर्थ फेज है, फोर्थ कॉम्प्लेक्स है, वो है cytochrome A and cytochrome A three.
आम, ये अगर नहीं दिखता है तो मैं यहाँ पे नीचे बना देता हूँ, that is cytochrome A and cytochrome A three, ये दोनों मिलकर बनाते हैं आपका कॉम्प्लेक्स फोर, ये बनाते हैं कॉम्प्लेक्स थ्री, ये बनाते हैं कॉम्प्लेक्स फोर। तो ये है आपका टोटल कॉम्प्लेक्सेस जितने हैं, ये साइटोक्रोम ए और साइटोक्रोम ए थ्री। सो ये समझ में आया, ये कॉम्प्लेक्सेस होते हैं। ये मोबाइल फेज है, ये कनेक्टिव है, क्या कहते हैं एफ एम एन और एफ ई एस। अब यहाँ पे होता क्या है, फर्स्ट कॉम्प्लेक्स से ट्रांसपोर्टेशन होता है इलेक्ट्रॉन का लास्ट कॉम्प्लेक्स तक, ताकि फाइनल रिएक्शन हो सके, जो कि टर्मिनल रिएक्शन होता है जहाँ पे एक मॉलिक्यूल वाटर का हम बनाते हैं। और हाइड्रोजन जो है वो बार बार F zero F one complex जो है उससे ट्रांसपोर्ट होता है अंदर से बाहर की तरफ, बाहर से अंदर की तरफ। ये जो ट्रांसपोर्टेशन है इससे एनर्जी का जनरेशन होता है और एनर्जी से जो वो हाइड्रोजन जो है उसकी एनर्जी यूटिलाइज होती है वहाँ पर, और हम वहाँ से ए टी पी जो है वो सिंथेसाइज कर लेते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं, ये आपको पढ़नी है। अच्छा, साइटोक्रोम सी जो है ना, साइनाइड के बारे में आपने सुना होगा। साइनाइड जब हम शरीर में खाते हैं ना, साइटोक्रोम सी है, इसी का जो एक्टिविटी है वो ब्लॉक हो जाता है, जिस कारण से जो भी ऑर्गेनिज्म है उसकी बहुत जल्दी इंस्टेंटली जो है डेथ हो जाती है। ठीक है, so F M N F E S ये पहला complex, F A D F E S second complex, cytochrome B F E S, cytochrome C one third complex and cytochrome A and A three is fourth complex. ये चार कॉम्प्लेक्स मिला के हमारा टोटल इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम बनता है। इसको डिटेल में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ते जाएंगे। अच्छा, ये याद रखना कि सारे कॉम्प्लेक्सेस जो है ये प्रोटीन कॉम्प्लेक्सेस है। यूबिक्विनोन जो है वो एक कोएंजाइम है। ठीक है, कोएंजाइम का मतलब एंजाइम की एक्टिविटी को बढ़ाने वाला एक मॉलिक्यूल। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। इलेक्ट्रॉन का जो ट्रांसपोर्ट का पूरा सिस्टम है, चेन है, वो हम अगले वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो स्टे ट्यून्ड। अगर ये वीडियो पसंद आई हो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you very much.